जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, 25 अक्टूबर को साल का आखिरी सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। आपको बता दें कि ये जो 25 अक्टूबर का सूर्य ग्रहण है ये बहुत ही अहम माना जा रहा है, क्योंकि यह सूर्य ग्रहण दिवाली के अगले दिन यानी 25 अक्टूबर को लग रहा है और इस सूर्य ग्रहण के सूतक काल की शुरुआत दिवाली की रात को ही हो जाएगी। और जिस समय ये सूर्य ग्रहण घटित होगा तो उस समय जो ग्रहों की स्थिति बन रही है वह भी ठीक नहीं है। इस कारण ये ग्रहण हर किसी की लाइफ में कुछ न कुछ उथल-पुथल जरूर करेगा। साथ ही प्राकृतिक आपदाओं को भी यह सूर्य ग्रहण लेकर आया है। कुल मिलाकर बात करें तो इस सूर्य ग्रहण से जनजीवन व प्रकृति सब प्रभावित होंगे। दोस्तों, ये जो 25 अक्टूबर का सूर्य ग्रहण है ये भारत में दिखाई दे रहा है। ये पूर्वी भारत को छोड़कर बाकी संपूर्ण भारत में ये सूर्य ग्रहण देखने वाला है। आपको बता दें कि यह एक खंडग्रास सूर्य ग्रहण है। इसमें चंद्रमा सूर्य को आंशिक रूप से ढक लेगा और ये सूर्य ग्रहण भारत के अलावा Greenland, Sweden, Norway, United Kingdom, France, Germany, Spain, Yemen, Oman, Saudi Arab, Egypt, Italy, Poland, Romania, Austria, Greece, Turkey, Iran, Iraq, Pakistan, Afghanistan, Sri Lanka, Moscow, रूस, नेपाल और भूटान में भी दिखाई देगा। दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण की शुरुआत भारतीय समय के अनुसार भारत में 25 अक्टूबर की शाम को चार बजकर उनतीस मिनट पर हो जाएगी और इस सूर्य ग्रहण का मध्यकाल 25 अक्टूबर की शाम को पाँच बजकर तीस मिनट पर रहेगा और इस सूर्य ग्रहण की समाप्ति 25 अक्टूबर की शाम को छह बजकर छब्बीस मिनट पर हो रही है। दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण की कंप्लीट अवधि लगभग एक घंटा सत्तावन मिनट की रहेगी। ध्यान रहे, सूर्य ग्रहण का प्रारंभ और समाप्ति का समय हर स्थान पर अलग-अलग होता है। और बात करें इस सूर्य ग्रहण के सूतक काल की, तो क्योंकि ये सूर्य ग्रहण पूर्वी भारत में दिखाई नहीं दे रहा है तो इसलिए असम, गुवाहाटी, यहाँ के पूर्वी नगर, मणिपुर, त्रिपुरा, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, इन जगहों को छोड़कर बाकी संपूर्ण भारत में इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल लागू होगा। और बात करें सूतक काल के समय की, तो इस सूर्य ग्रहण के सूतक काल की शुरुआत 25 अक्टूबर 2022 की प्रातःकाल चार बजकर उनतीस मिनट पर हो जाएगी और सूतक काल की समाप्ति 25 अक्टूबर की शाम को छह बजकर छब्बीस मिनट पर होगी।
दोस्तों, 25 अक्टूबर को लगने वाला सूर्य ग्रहण तुला राशि में लगने जा रहा है और इस समय तुला राशि में सूर्य देव नीच के बैठे हुए हैं, मतलब ये अशुभ स्थिति में बैठे हैं और अशुभ फल प्रदान करेंगे। दोस्तों, 25 अक्टूबर को तुला राशि में सूर्य के साथ चंद्रमा, शुक्र और केतु भी विराजमान रहेंगे। ऐसे में ये चारों ग्रह मिलकर चतुर्ग्रही योग का निर्माण कर रहे हैं। इसके अलावा इन ग्रहों पर राहु की भी सीधी नजर रहेगी और शनि भी इनको देखेंगे। इसीलिए इस सूर्य ग्रहण का इन चार राशियों पर अशुभ फल पड़ेगा। दोस्तों, ये चार राशियां हैं जिनको आने वाले समय में थोड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो बात करते हैं सबसे पहली राशि की। पहली राशि है कर्क राशि, जिसके लिए ये सूर्य ग्रहण कष्टकारी रहने वाला है। इस समय आपके खर्चों में बढ़ोतरी होगी, पारिवारिक जीवन में उतार चढ़ाव रहेगा, साथ ही आपके जीवन साथी को भी कष्ट मिल सकता है और व्यापार भी धीमी गति से चलेगा। दोस्तों, इस राशि के जातक को धन हानि का भी सामना करना पड़ सकता है। पैसों से संबंधित चिंता बढ़ेगी। आपकी नौकरी भी जा सकती है। इस समय लंबी यात्रा करने से बचें और अपनी सेहत का ध्यान रखें। दूसरी राशि है तुला राशि। दोस्तों, ये सूर्य ग्रहण तुला राशि में ही लगने जा रहा है, इसलिए आपके लिए ये सूर्य ग्रहण कष्टकारी रहेगा। इस समय दुर्घटना के योग बनेंगे, इसलिए आपको बेहद ही सतर्क रहने की आवश्यकता होगी। दोस्तों, इस समय आपको अपयश भी मिल सकता है, किसी तरह का आरोप भी लग सकता है। इसके अलावा घर में कलह कलेश की स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। कुछ समय तक आप कोई भी निवेश करने की ना सोचें। संतान पक्ष से भी परेशानी उठानी पड़ सकती है। कुल मिलाकर इस दौरान आपकी समस्याएं बढ़ सकती हैं। दूसरी राशि है वृश्चिक राशि। दोस्तों, वृश्चिक राशि वालों को इस समय अपने खान पान पर ध्यान देना होगा, अन्यथा आपकी सेहत बिगड़ सकती है। करियर और कारोबार में भी सजग रहना होगा, अन्यथा नुकसान होने की संभावना है। इस समय आपको कार्यस्थल पर थोड़ी परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं। निवेश के लिए भी समय अनुकूल नहीं है। इस समय आपके खर्चों में इजाफा होगा। अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस कर रहे हैं तो आपका पार्टनर आपसे चीटिंग कर सकता है। इस समय कोई भी नया काम करने की ना सोचें। इस दौरान आपकी मानसिक परेशानियां बढ़ेंगी, इसलिए अपनी वाणी पर काबू रखें। किसी भी तरह के वाद विवाद में ना पड़ें और कुछ समय तक यात्रा करने से भी बचें। अगली राशि है मीन राशि। इस राशि के लोगों को जीवन में हार का सामना करना पड़ सकता है। आपके बने हुए काम भी बिगड़ सकते हैं। इस दौरान आर्थिक तंगी का सामना भी करना पड़ेगा।
दोस्तों, इस राशि के जातकों को बीमारी या वाहन से दुर्घटना की संभावना बन रही है। इसके अलावा पारिवारिक कलेश भी रहेगा। इस दौरान बेवजह पैसों का खर्चा रहेगा और पढ़ाई करने वाले बच्चों का पढ़ाई से मन हट सकता है और शादीशुदा वाले लोगों को जीवन साथी से अनबन हो सकती है। इस समय इस राशि के लोगों को शारीरिक व मानसिक कष्ट झेलना पड़ सकता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि आपको सूर्य ग्रहण के बुरे प्रभाव से बचने के लिए क्या उपाय करना चाहिए जिससे कि आने वाली मुसीबत टल सके और आपकी कोई भी मनोकामना हो वो भी पूरी हो सके। दोस्तों, इसके लिए आपको एक कांसे की कटोरी में घी भरकर उसमें चांदी का सिक्का डालकर अपना मुंह देखकर छाया दान करना है। इसके अलावा सूर्य ग्रहण के दौरान आपको ज़्यादा से ज़्यादा सूर्य के मंत्रों का जाप करना चाहिए। आप सूर्य ग्रहण के समय ओम घृणी सूर्याय नमः या ओम आदित्याय नमः का जाप कर सकते हैं। साथ ही सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद किसी ब्राह्मण या जरूरतमंद को वस्त्र, फल, कंबल, मच्छरदानी, तिल, गुड़, गेहूं व दक्षिणा का दान दें। ये उपाय करने से आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।